हमारे देश में एक ऐसा कुंड है जो देखने में तो साधारण लगता है, लेकिन इसकी खासियत यह है कि जब भी कोई प्राकृतिक आपदा घटने वाली होती है तो इस कुंड का पानी खुद ब खुद बढ़ने लगता है। मान्यता है कि इस जल कुंड की गाथा महाभारत के काल से जुड़ी है, इसलिए शायद इस जल कुंड का नाम भीम कुंड पड़ा। कहते हैं इस कुंड की गहराई का पता आज तक कोई नहीं लगा सका है। विदेशी वैज्ञानिक, स्थानीय प्रशासन और डिस्कवरी चैनल जिसने भी इस कुंड की गहराई नापने की कोशिश की, उसे विफलता मिली। लेकिन आखिर ऐसा क्यों है, तो आइए जानते हैं। यह रहस्यमय भीमकुंड madhya pradesh के छतरपुर जिले से 70 किलोमीटर दूर बाजना गांव में स्थित है। इस कुंड के बारे में कहा जाता है कि महाभारत काल के समय में जब पांडव अज्ञातवास में थे और वो इधर-उधर भटक रहे थे, इसी बीच उन्हें प्यास लगी और पानी कहीं नहीं मिला। तब भीम ने अपनी गदा से मारकर यहाँ पर कुंड बनाया, जिसके कारण पानी आ गया। यह कुंड देखने में बिल्कुल गदा के जैसा ही है और यह 40 से 80 मीटर चौड़ा है। आश्चर्य की बात तो यह है कि वैज्ञानिक इस जल कुंड में कई बार गोताखोरी करवा चुके हैं, किंतु इस जल कुंड की था अभी तक कोई नहीं पा सका। ऐसी मान्यता है कि 18वीं शताब्दी के अंतिम दशक में बिजावर रियासत के महाराज ने यहाँ पर मकर संक्रांति के दिन मेले का आयोजन करवाया था। उस मेले की परंपरा आज भी कायम है। मेले में हर साल हजारों लोग शामिल होते हैं। भीमकुंड एक गुफा में स्थित है। जब आप सीढ़ियों से अंदर कुंड की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर कुंड के चारों तरफ पत्थर ही पत्थर दिखाई देते हैं। यहाँ लाइट भी कम होती है, लेकिन यहाँ का नज़ारा हर किसी का मन मोह लेता है। भीमकुंड के ठीक ऊपर बड़ा सा कटाव है, जिससे सूर्य की किरणें कुंड के पानी पर पड़ती है। सूर्य की किरणों से इस जल में अनेक इंद्रधनुष उभर आते हैं। यह भी कहा जाता है कि इस कुंड में डूबने वाली व्यक्ति का मृत शरीर कभी ऊपर नहीं आता, जबकि आमतौर पर पानी में डूबने वाले व्यक्ति का शव एक समय पश्चात खुद ब खुद ऊपर आ जाता है। इस कुंड में डूबने वाला व्यक्ति सदा के लिए अदृश्य हो जाता है। भीमकुंड के प्रवेश द्वार तक जाने वाली सीढ़ियों के ऊपरी सिरे पर विष्णु तथा लक्ष्मी का विशाल मंदिर बना हुआ है। कई वैज्ञानिकों ने भीमकुंड पर रिसर्च करके पता लगाने की कोशिश की कि इसका जल इतना साफ और स्वच्छ कैसे है और इसकी गहराई भी जानना चाहिए, लेकिन आज तक कोई भी इसके रहस्य को सुलझा नहीं पाया है।
एक बार जब गोताखोर इसके अंदर गए थे तो उन्होंने बताया था कि अंदर दो कुएं जैसे बड़े छिद्र है, एक से पानी आता है और दूसरे से वापस जाता है और उसकी स्पीड भी बहुत तेज है। जब हमने यहाँ मौजूद लोगों से बात की तब उन्होंने बताया कि उन्हें लगता है कि इसका संबंध सीधे समुद्र से है, क्योंकि इस कुंड के एक तरफ से जहाँ जाली नहीं लगी हुई है वहाँ से भी लोग इसमें डूबे हैं, उनकी लाश तक नहीं मिली है। इसके अलावा जब समुद्र में सुनामी आई थी तब इस कुंड में भी हलचल हुई थी। इसके पानी की लहरें 10 फुट तक उठ रही थी। उस समय यहाँ मौजूद सारे के सारे लोग डरकर बाहर निकल गए थे। भीमकुंड का जल हमेशा साफ और स्वच्छ रहता है। इसमें काफी गहराई तक की चीजें साफ दिखती है और जब सूर्य की रोशनी इस कुंड पर आती है तब बहुत ही मनमोहक दृश्य दिखता है। इसके अलावा एक रहस्य यह भी है कि इस कुंड का जलस्तर कभी कम नहीं होता। यहाँ पर बने आश्रम जहाँ बहुत सारे बच्चे भी रहते हैं और आसपास के सारे क्षेत्र में यहीं से पानी की सप्लाई होती है, लेकिन पानी खत्म होना तो दूर, गर्मियों के समय में भी यहाँ का जलस्तर कभी कम नहीं होता। एक बार तो सरकार की ओर से भी इसका तल जानने के लिए वाटर पंप से यहाँ के पानी को निकाला गया था, तब भी यहाँ का पानी का स्तर कम नहीं हुआ।